मंत्री अनुराग ठाकुर ने क्या कुछ कहा है, हमारे सहयोगी आनंद कुमार सिंह ने खास बातचीत की है।
हमारे साथ बात करने के लिए केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर हैं। सर, आपने मताधिकार का इस्तेमाल कर लिया, क्या मुद्दे रहे आपके सर?
पहले करिए मतदान, यही है सबसे बड़ा योगदान लोकतंत्र में। और मुझे पूर्ण विश्वास है, देश जैसा छह फेसेस में पोलिंग किया और छह चरणों से ज़्यादा सातवें चरण में आज मतदान हो रहा है। लंबी लंबी लाइनें लगी हैं, लोग में उत्साह है, लोग वोट दे के देखना चाहते हैं कि अब आ गया पल, हमारे ही वोट से 400 पार होने वाला है, हमारे वोट से 400 पार होना है। जब ये ऊर्जा अंदर होती है तो मुझे लगता है वो उत्साह लोगों में है।
सर, लोकसभा के साथ साथ उपचुनाव विधानसभा में भी होने, क्या लगता है सुखविंदर सिंह सुक्खू सरकार बचेगी या जाएगी?
देखिए, हम चारों के चारों लोकसभा और छः के छः विधानसभा जीतने जा रहे हैं और भविष्य उसी से तय हो जाएगा।
सर, आज एक तारीख है, सातवें चरण के चुनाव के साथ साथ आज इंडिया गठबंधन की बैठक है फ्यूचर रणनीति को लेकर, उसको कैसे देखते हैं आप?
निश्चित तौर पर उनको एक तो रणनीति बनानी है कि हार का ठीकरा किस पे फोड़ना है इंडी गठबंधन को। दूसरा, आज ही देखिए काफ़ी लोग एक दूसरे से अलग होने के भी मन विचार बना लेंगे, आरोप एक दूसरे के ऊपर लगाएंगे। और चार तारीख को जब नतीजे आएंगे तो जैसा आपने देखा होगा पिछली बार हुआ था, वैसे ही अखिलेश और राहुल जी, सपा और congress अलग-अलग हो जाएंगी, वैसे ही जो बाकी राजनीतिक दल साथ में है वो अलग-अलग हो जाएंगे। हमने पहले ही देख लिया कि तृणमूल अलग हो गई, आम आदमी पार्टी अलग हो गई, तो ये सब होगा। ये तो देखिए जेल वाले बेल वाले कुछ इकट्ठे हुए थे केवल अपनी थोड़ी लाज बचाने के लिए, लेकिन जनता कोई किसी को जेल से बचाने के लिए वोट नहीं करती है, देश को आगे बढ़ाने के लिए वोट करती है।
सर, congress के अध्यक्ष हैं मल्लिकार्जुन खड़गे, कल उन्होंने न्यूज़ इंडिया से बात की, उन्होंने ये बोला कि आने वाली सरकार उन्हीं की होगी।
चलिए 2029 में देखते हैं क्या होता है।
सर, विपक्ष ने, इंडिया गठबंधन ने जो पीएम मेडिटेट कर रहे हैं कन्याकुमारी में, उसकी शिकायत इलेक्शन कमीशन से करी है।
अब कोई ध्यान लगाए तो उसमें किसी को क्या दिक्कत है? कभी आप वंदे मातरम का विरोध करते हो, कभी आप राष्ट्रगान का विरोध करते हो, फिर आप कोविड वैक्सीन देश में बने तो उसका विरोध करते हो, योग करें तो, तो विरोध करते हो। विरोध किस किस का करना भाई, कितना विरोध करोगे? विरोध करते रहे तभी तो ये लोग आज नजर नहीं आते कहीं पे। और मैं आपको यही कहूँगा, जनता मन बना चुकी है, अब की बार 400 पार,
आखिरी सवाल सर, चार जून को रिजल्ट को कैसे देखते हैं आप?
फिर एक बार मोदी सरकार।
हमसे बात करने के लिए बहुत ही शुक्रिया सर। ये थे केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर, जिनका साफ कहना था कि चार जून वो दिन है जब रिजल्ट आएगा और कहीं ना कहीं एक बार फिर मोदी सरकार बनेगी। कैमरामैन केडी के साथ आनंद कुमार सिंह, न्यूज़ इंडिया, हमीरपुर।